हेलो एवरिवान वेरे गुड़ मॉर्निंग तु वालो फ्यू जुल दिस एक बार कनेक्ट कीजिएगा नया टोपिक आपके लिए रहेगा फ्री रेडिकल इंटरमीडियेट के अंदर जो पढ़ते हो आप नयम रियक्शन्स वगेरा सब के अंदर काफी इंपोर्टन रोल प्ले करता है CSI एरनेट एक्जाम के अंदर और गेनिक का क्वेशन्स जहां जहां आपको दिखता है वहाँ कोई भी इंटरमीडियेट बीच में आपको देखने को मिलता है चाहे हो कारवीन की बात हो चाहे हो रेडिकल की बात हो डारेक्ट रियक्शन्स भी आजाता है कारवीन का और रेडिकल्स का तो इनके बारे में डिसकस करेंगे कार्बीन अपना complete हो चुका है जिसने भी नहीं देखा प्लेलिस्ट बना हुआ है बिल्कुल detail में ऐसा कोई point नहीं बचेगा जो आपके साथ discuss ना किया हो कार्बीन से related ठीक है तो कार्बीन जिसने नहीं देखा है वो कार्बीन के lecture देख सकता है नया topic आज free radical स्टार्ट होगा पहले आपको मैं यह बता दूगा कि इस पूरे portion के ध्रहम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं मतलब जब तक अपना कार्बीन चलेगा अभी free radical चलेगा ज्यादा नहीं चलेगा maximum यह मान के चलिए आप 4-5 lecture with questions आपका क्या हो जाएगा cover हो जाएगा कार्बीन के questions आपका हो गए तो एक session के अंदर 40-45 minute के session के अंदर कार्बीन के सारे questions लगा लिए जाएंगे most of the question तो मैंने आपको करवाई दिये कार्बीन के during जहां जाज इसका यूज जैसे सिमन स्मित का कोई question था तो वो साथ में discuss कर दिया इस टाइप से इसके अलावा यह जो classes है आपके लिए unacademy learner app के उपर दोस्तो free classes क्या है free classes इनको आप बिल्कुल free में देख सकते हो app के उपर जैसे youtube के उपर आप free में देखते हो same unacademy learner app के उपर special classes जो है बिल्कुल free चलती है देखिए वहाँ आपको lecture notes वाला यह जबरदस feature है एजुकेटर से बात कर सकते हो इसके अलावा आपको class का notification मिल जाता है live और recorded दोनों देख सकते हो ठीक है इसके अलावा देखिए यहाँ आपको screenshot लेना पड़ता है वहाँ आपको जो पढ़ाया जाता है तो उसका PDF format मिल जाता है मतलब notes मिल जाते है class के बाद class के बाद क्या मिल जाते है notes मिल जाते है ठीक है इसके अलावा देखिए अगर मैं बात करूँ यहाँ तो यह अपनी जो classes है free classes है इनके अंदर यह वाली classes हो चुक्क है वैसे और GOC का lectures चल रहे हैं लगातार maximum हमने portion cover कर लिया है सिरह बचा हुआ by aromaticity और acid based chemistry और जितने effects होते हैं जो भी mesomeric, inductive, resonance, hyperconjugation सारे अभी आप पढ़ोगे न आज आज हम free radical पढ़ेंगे तो आप देखोगे free radical में hyperconjugation का कैसे use हो रहा है यह सारी चीजें यहाँ discuss जो वहाँ देख रहा होगा उसको कोई दिक्कत नहीं आएगी किसी प्रकार की किस question को समझाने से पहले वो answer करना खुझ से start करेगा यही एक pattern रहेगा पहले आपको बताया जाएगा फिर आपको questions discussing यह जाएंगे ठीक अभी मुना तो यह questions आप देख सकते हो UV spectroscopy के कुछ questions आपको practice कराने रहते हैं बाकि आपके साथ Woodward Fisher Rule solvent का effect lambda max कब decrease करता है कब increase करता है यह स जो calculate करते है different substituents के लिए वो discuss करना है इसके अलावा देखिए यह वाली जो ने test series है ठीक है पार C के लिए 16 November से यह start है प्रियास test part B के लिए 3 November से नया बेच start है 13 November से mock test mathematical science का यह भी start है आप इधर देख सकते हो outside बेच अगर life science की बात करें तो यह start है यह सारी चीजे क्या है चल रही है सक्वेंसली इन सबको जिसका subject है जैसे physics से TIFR के लिए PYQ session सल रहे है ठीक है इधर अगर हम बात करें तो part A के लिए जो कि सभी subject के लिए important है ठीक है इनको भी आप क्या कर सकते हो join कर सकते हो enroll कर सकते है अपने आपको और अपनी त्यारी को और बैतर है बना सकते ह दोस्तों इसके अलावा आप code यूज कर सकते हो अगर देखिए अगर आप three classes देखने जाते हैं और first time अगर आप विजिट करते हैं तो आपको क्या मिलेगा classes लोक मिल सकती है तो उन classes को unlock करने के लिए आप code यूज कर सकते हो दूसरा आप plus subscription या iconic subscription के दोरान 10% discount के लिए भी content code है यूज कर सकते हो दो टाइप का subscription होता है दोस्तों जैसा कि आपको पता है unlimited access structured course ये plus के features हैं ये features iconic में already होते हैं बट इसके अलावा कुछ अलग से होते है iconic में study planner, study material, expert guidelines, test, analysis ये सब क्या है iconic के अंदर है इसके अलावा देखिए plus and iconic के अगर मैं बात करूँ तो यहां तक आप देखोगे तो यहां तक तो common होता है बना यहां तक तो common होता है और उसके बाद अगर मैं बात करूँ ये वाला ये सिर्फ आपको कहां मिलता है iconic के अंदर ये features मिलते हैं जिसमें personal coach हो जाता है study planner, weekly review sessions, study booster sessions, preparatory study materials ये आपको only and only iconic पे मिलते हैं नमस्ते पमी नमस्ते तो free radical हुआ, carbon हुआ, ये जब तक आप साथ में questions नहीं लगाओगे न, भई आपको simple mini theory पढ़ा के मैं निकल लिया तो उसका कोई फाइदा नहीं है, जो भी topic हम करेंगे उसका question साथ के साथ लगाएंगे, stability की बात करेंगे, reactions की बात करेंगे, structures की आओगा, उनकी बात करेंगे, detail म पर तीन validity period के साथ है, हर किसी पर आपको 10% discount मिल सकता है, मुनना अगर आप Bcam 10 code यूज करते हो, referral code की जगा जैसे आप यहाँ Bcam 10 code यूज करोगे, तो आपको 10% क्या मिल जाएगा, discount मिल जाएगा, और special classes को आप बिल्कुल free में देख सकते हो, उनमें कोई charges है, नहीं होता, अ देखिए सबसे पहले free radical के बारे में start करने से पहले, free radical की start करते हैं, उससे पहले एक बार we share where कर दीजिए, सबको अपने दोस्तों को बला लीजिए, बाकी लोगों को भी, देखिए, अगर ये आज का session रहेगा आपके अंदर, आपके लिए PYQ का app के उपर 6 बजे, इसमें ऐसा नहीं है कि जो हलके फुल के question है, उनको करेंगे, हलके फुल के question सबको आते हैं, ऐसा नहीं है कोई 18 electron rule के परे में, 3-4 question तो मैं नए रखूंगा यह, 3-4 questions new होंगे, बाकी 5-7 questions आपको क्या रहेंगे, ऐसे questions रहेंगे, जो मुस्किल लगते हैं, प्रिविएश येर में आ देखने को आज के ही lecture में मिल जाएगा, first time visit करते हो, तो unlock करने के लिए आप class, आपको lock मिल सकता है, अगर आप first time जाओगे तो, unlock करने के लिए आप क्या करोगे, be cam 10 code यूज कर सकते हो, जिससे आप इन classes को क्या कर सकते हो, unlock कर सकते हो, चलिए जिस सबसे पहले बात करते है radical क जलती से एक बार सभी connect करेंगे, देखिए अभी हमें क्या क्या चीजे पड़नी यहीं पधनी ही, पहले कि यह बाते होंगी क्या क्या पड़ना है, तो मैं heading । लख अगर में बता देता हूँ कि पूरे radical में हम क्या क्या पड़ेंगे, free radical में क्या क्या पड़ेंगे, free radical में Carbon में Formation बढ़ाथा, हम क्या पढ़ेंगे कि Form कैसे किया जाता है, Formation of Carbon, Formation of Radical Free Radical जैसे ही हम Formation की बात करेंगे, उसके बाद हम third step में कहेंगे, सार हमको क्या जानना है Stability जानना है, काफी important है ये वाला मामला, Stability of Free Radical, क्योंकि stability of free radical से direct action बोलता आपसे कि radical की stability बता दीजी साब आपको बोलता bond energy bond energy बताइजी किस की जादा होगी किस की कम होगी stability of free radical तीसरा आपने पास ये रहेगा और stability of radical के बाद आती है reactions जिनको आप बोल सकते हो name reaction क्या बोल सकते हो name reaction भी बोल सकते हो reactions इसमें आपको different different type की reactions पढ़नी पड़ेगी अगर मैं थोड़ी कुछ बाते करूँ अगर main-main reactions की तो आप कहोगे सबसे पहले अगर मैं बोलू कार्बोनील की बेस्ट कार्बोनील बेस्ट reactions जिनमें कार्बोनील compound होगा उन पे बेस्ट free radical की कौन-कौन सी reactions है वो पढ़ेंगे इसके अलावा आप बोल सकते हो कि alkyl halide की जिनमें क्या होगा RX group होगा alkyl halide based alkyl halide based कार्बोनील based या आप कहोगे radical chain reaction यह काफ़ी important है radical chain reaction radical chain reaction एक यह पढ़ोगे इसके अलावा substitution reaction कौनसा पढ़ोगे substitution reactions यह वाली चीज़े substitution reactions में भी आप दो टाइप के पढ़ते हो allylic, substitution, benzylic या mono halogenations या halogenation reactions इसके अलावा एक important है star करना है उसको तो AIBN से related questions पलस रच्णी बुटाईल, तिन हैट्राइड एजो, आइसो, बुटाईलो नाइटरल, यह net or gate के point of view से बहुत important है, जो box के अंदर लिखा गया है यह चीज़े हम सारे को सारी चीज़ों को एक एक करके क्या करना है cover करना है पूरे radical के अंदर बोलिए गास हम यहां तक का किसी को कोई doubt है, यह तो हुआ अब तक जो हमें पढ़नी है चीज़े, यह तो वह चीज़े है जो हमको पूरे इस free radical के अंदर पढ़नी है, जिसके अंदर सबसे important part रहेगा यह वाला stability का और इनके अलावा जो name reactions चलेगा उन पे भी काफी important तक बात करेंगे एक बार color यह visible है क्या नहीं है बोलो भैस अभी फटा फट जेगा आप देखे सबसे पहले अगर मैं बात करूँ simple structure की आप कहोगे सर simple सा किसकी बात करेंगे structure की बात करेंगे color red change कर लेते है structure की बात कर लेते हैं सर structure सब कोई पता है कि क्या होटता है structure आप बोलोगे सर हमने यहां क्या होगा एक carbon के चार electron है तीन sharing में एक electron क्या होगा perpendicular P orbital के अंदर पड़ा होगा और यहां total electron के अगर बात करेंगे तो यह बोलोगे 7 electron species है 7 electron 7 electron species है और 7 है तो इसको क्या बोल दोगे ताप electron deficient की category में आएगा क्योंकि octet complete नहीं है तो इसकी property क्या रहेगी electron deficient होगा यह भी यह भी क्या होगा electron deficient होगा इसके अलावा paramagnetic होगा क्योंकि एक unpaid electron आपको दिखाई दे रहा है hybridization क्या हो जाएगा SP2 हो जाएगा मनना hybridization क्या हो जाएगा SP2 बोलो यहां तक की बात समझ में आई के नहीं आई यह तो ही simple structures की बात carbon का structures जो है वो ज़्यादा important होता है carbon के structure से काफी questions बनते है PK hello hello कैसे हो ठीक अभी यह तो बात हुई अपनी structures की इन चीजों में से अब जो charm चलेगा आज के session में दो portion हम cover करने वाले हैं यह दो वाले आज formation of radicals and stability of radicals free radicals की stability और formation जहां तक बताइए कि इसमें तो किसी को doubt नहीं होना चीए अब देखिए तुम्हें एक बात तो पता है कि सर सब जब जब formation की बात आएगी जब जब formation की बात आएगी formation formation of free radical free radical जब जब मैं formation of radical की बात करूँगा तो simple सा तुमको पता है कि सर कोई भी bond है एक तो या तो इसके लिए light चाहिए होगा या हमको हीट दिया होगा अब देखिए या हमें क्या दिया होगा chain initiator दिया होगा भई कोई radical initiator करें जो radical initiator let's suppose आपके पास A और B कोई bond है ठीक है A और कोई B bond है मैंने कहा है इसको क्या करवादो आप होमोलीटिकल क्लीवेज करवादो आपके पास radical बन जाएंगे तो क्या ये हर बार होमोलीटिकल क्लीवेज से radical बनेंगे या हम कुछ अलग तरीका अपना सकते हैं हमने तो ऐसा भी देखा है कि कुछ ऐसा भी चीज होता है वह ए पोजिटिव बन गया और B नेगिटिव बन गया उस केस में तो radical नहीं बनता वह कभी भी किसी bond को अगर तोड़ते हो तो इसका मतलब यह हुआ कि ये तुम्हारे पास HCL है HCL ने तुमने देखा होगा है H-Positive और C-L-Negity तो क्या हम इसको क्या हम इसको radical form में तोड़ नहीं सकते हैं क्योंकि यह तो आपको पता है कि क्या है Heteroletical Cleavage है और Heteroletical Cleavage में Catein और Renine बने है मैंने कहा कि हम radical बनाना चाहते हैं HCL को आपने जैसे ही क्या किया, हेटरोलीटिकल क्लीवेज करवाया, आपके पास H positive और C L negative बन गया, अब आपका कहना है कि Sir, हमें कैसे पता चलेगा, किस से radical बनेगा, किस में होमोलीटिकल क्लीवेज होगा, किस में हेटरोलीटिकल क्लीवेज होगा, तो मुनना यहां भी देखिए, जो HCL अना इसका भी क्या किया जा सकता है, हेटरोलीटिकल, हमोलीटिकल क्लीवेज है, करवाया जा सकता है, डिपेंड करता है, कि आप किस टेंपरेचर पे बात कर रहे हो, डिपेंड करता है किस temperature पर बात कर रहे हो अगर इसका homolytical cleavage जैसे आप 200 के आसपास लेके जाओगे 200 के पास तो यह किस में तूट जाता है homolytical cleavage देता है तो अगर आप room temperature पर यह हमारे पास low height मतलब normal temperature की बात है जब heteroletical cleavage हो रहा है तो इसका मतलब यह हुआ किसार मेरे को यह चीज़े देखनी होगी भई मैं अगर abo 200 बात कर रहा हूँ तो यह homolytical cleavage radical formation हो रहा है और यहां हमारे पास क्या हो रहा है दूसरा क्या है अगर मैं अगर abo 200 लेके जा रहा हूँ इसका मतलब क्या है मुझे heat करना पड़ रहा है या मुझे light photochemical reactions करवाना पड़ रहा है तब ही क्या कर रहा है radical generate कर रहा है दूसरा हमें कोई chain initiator radical initiator चाहिए होगा यहां तो या क्या बोलेंगे radical initiator भई जो radical बनाने में help करे ठीक है तो अब क्या क्या होगा मतलब पहला formation किस से करें सबसे पहला आपने बहुत जर्नल केस देखा होगा halogen से formation करते है radical की पहला किस से देखते हो आप halogen से halogen से आपने देखा होगा x और x hμ की presence में और heat की presence में simple आप चाह बना देते हो 2x radicals बना देते हो बहुत आप x का homolytical cleavage करवाते हो और आप क्या बनाते हो simple reaction करवा देते हो 2cl radical इस टाइप से दूसरा आप एक और देखते हो paroxide की presence में paroxide की presence में paroxide paroxide से आप कैसे बनाते हो आपने क्या लिया R, O और R देखिए ये कब होगा आप देखिए अभी थोड़ी देर में जैसे question सलेंगे ना तुमको पता चलेगा कि radical ये बहुत basic है सबको लगता होगा कि सर आता है थोड़ी देर में जब question आएगा ना stability का तो सबको ऐसा लगेगा सर ये क्या चल रहा है ठीक अभी जल्दी से एक बार ये सारी चीजे बहुत basic है यह सबने पड़ रखा होगा वह नहीं के तागी नहीं पड़ रखा होगा तुमने तो यहां मारे पास क्या बनता है 2OR radical बनता है क्लिएर है यहां तक की बाद बोले यार सबको इसके बाद तीसरा जो मैंने बोला आपके सामने आएगा A-I-B-N A-I-B-N Radical Azoisobutino-Nitrile इससे भी क्या किया जाता है अपने पास फोर्म किया जाता है क्या Pre-radical generation के अंदर इसको यूज किया जाता है यह आपको CSIR net में काफी बार देखने को मिलता है क्या क्या लोजिक है इसका कैसे बनेगा कौन सा बनेगा क्या radical बनेगा जल्दी से बताइएगा फटाफर से देखो जैसे इस पे आप light और h mu heat डालोगे तो आप देखोगे जैसे heat और light डालने के बाद heat और light डालने के बाद आप देखो यहाँ अपने पास ना N2 gas है जो कि एक बहुत बढ़िया driving force हो सकता है इस reaction के लिए अगर N2 निकल जाए तो क्या कर जाए तो अगर N2 निकल जाए इस bond को अगर मैं ऐसे break करवा दूँ सर अगर मैं इस bond को ऐसे break करवा दूँ तो आप देखोगे आपके पास क्या बनेंगे CS3C CS3 CS3 Radical और साथ में क्या निकल जाएगा N2 तो यह भी अपने पास क्या बनता है Radical Generate होता है क्या होता है Radical Generate होता है अच्छा एक question है आपके लिए एक question है आपके लिए बहुत ही बढ़िया सा मैंने एक question है Radical की stability से question है which of the following statement is correct correct statement बताना है correct statement बताना है आपको only electron donating group only electronic donating group stabilize free radical free radical free radical को only electron donating group stabilize करते है दूसरा है only electron withdrawing group only withdrawing group stabilize करते है third लिख रहा है both donating groups as well as as well as electron withdrawing group electron withdrawing group कौन सा statement सही है withdrawing group कौन सा statement ठीक है कि carb जो free radical बनेगा उसको कौन कौन से group stabilize करेंगे कौन कौन से group उसको stabilize कर सकते है कौन मोलेगा अभी सिर्फ बता रहा हूँ stability की बात नहीं कियागी अभी सिर्फ मैंने इतना पुछा है कि कौन कौन से group है free radical को stabilize करते हैं क्या electron देने वाले group stabilize करेंगे या electron खीचने वाले group stabilize करेंगे और यहां पीके काया है कि only electron donating groups stabilize free radicals बाकी लोग बोलो बाकी लोग बोलो बाकी लोग बोलो मुनना बाकी लोग बोलो तो मुनना सुनो अगर मैं free radicals की बात कुनू let's suppose हमारे पास ये वाला free radical है ये वाला free radical है और एक मेरे पास ये वाला free radical है खेल आपके पास लेट्सपोज मान लीजिए यह वाले दो रेडिकल अगर मैं इनमें बात करूँ ना कौन सा ज्यादा स्टेबल है तो यह वाला ज्यादा स्टेबल है जब कि इसमें एलेक्ट्रोन इससे भी ज़्यादा स्टेबल हो जाता है साइनाइड का रेडिकल का रेडिकल ठीक है इसके अलावा ओई टी का रेडिकल यह वाले रेडिकल इनको याद रख लेना वेसे तो यह देखा जाये तो यह क्या है हमारे पास विद्ड्रोइंग गूरूप की कैटेगरी का है बनते हैं उसकी वज़े से इनका जो मोलिकुलर और्बाइटल का एनरजी है वह डाउन चला जाता है और जब जब आपको पता है कि मोलिकुलर और्बाइटल डाइग्राम में बांडिंग मोलिकुलर और्बाइटल जो हो हो है उनका एनरजी जैसे जैसे डिक्रीज करेगा ब एनर्जी क्या करता है डिक्रीज करता है तो ऐसा नहीं है कि ओल्ली डोनेटिंग ग्रूप रिस्टेबलाइज करते हैं यह तीन के केस याद रख लेना साइनाइड वाला कार्बोनील ग्रूप वाला और यह वाला ठीक है यहां तक के बात के लिए कि नहीं हो जल्दी से बोलो इसके अलावा देखो अभी तुमने जो एंटू गेस निकाला था आपको ऐसा भी दिया वा मिल सकता है कि जैसे आपने देखा होगा कि मेरे पास लेट्स पोज यह वाला ग्रूप है सी डबल बोन ओ ओ ओ और सी डबल बोन ओ और ठीक है आपके पास यह वाला ग्रूप है और जिससे इस पर आपने म्यू और हम्यू हीटो डाली तो आप क्या करोगे सबसे पहले तो इसी बोन को क्लीवेज करवाओगे ओमोलेटिकल और आपके पास क्या बनेगा सी डबल बोन ओ ओ और रेडिकल अब यहां तुमको पता है कि जो सी ओ टू है एज गेस या क्या कर जाता जाय एलीव कर जाता है जैसे यह वाला तुम कहँगे यहाँ और यहां इसी बोन को ऐसलिवेज करवाओगे और यह वाला एक रेडिकल है यहां मेरे पास स्यो टू बन जाएगा प्लस भी निकलेगा वहां वांगा होजowski और यह बहुत हो जाएगा यहां यहां यह ब्लोन य यहां तक की बाद किसी को doubt है तो कुछ, clear है, अभी जो अपना मामला चलेगा, वो किसका चलेगा, stability का चलेगा, और जब अर्दस्त मामला है, stability का, stability का, 3-4 rule बताऊंगा, stability check करने के लिए, उनी को follow करना है, अपना दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना, ठीक है, जो आपको sequence बताया जाएगा, उसी sequence को follow करना है, कैसे questions आएंगे, कैसे questions रहेंगे, आपके सामने भी रहेंगे, questions भी रहेंगे, उनके answer भी आपको करने होगे, चलो भई, देखो सबसे पहले, stability of free radical, किसके बात करेंगे, stability of free radical, stability of free radical, अगर मैं stability of free radical की बात करूँगा, तो तुम्हें एक बात तो पता है, examiner यहाँ तुमसे direct नहीं बोलेगा, कि stability of free radical बताओ, डारेक्ट नहीं बोलेगा, कभी भी, वो क्या बोलेगा, bond energy बताओ, bond energy किसके ज़्यादा है, किसकी कम है, भई मैंने क्या किया था, मैंने अभी ऐसा ही किया ना, इस bond को break करके मैंने क्या बनाया था, radical बनाया था, अब मुझे एक बात बताईएगा, अगर यह वाला bond, अगर यह bond जो है, यह वाला bond, अगर यह bond strong हुआ, bond strong हुआ, तो यह x radical जो है, वो easily बनेगा या slow बनेगा, अब बनेगा सर, जितना bond strong होगा, उतना क्या बनेगा, slow बनेगा, मतलब bond strong हुआ तो क्या हुआ, bond energy इसका क्या हुआ, जादा हुआ, इसका मतलब क्या है, bond energy क्या है, जादा है, अगर bond strong है, if bond strong है, तो bond energy क्या है, जादा है, simple सी बात है, question कैसे पूछेगा, आपको बोलेगा कि कोई molecule देगा, molecule में आपको बोलेगा कि bond energy बताइगेगा, मतलब वो तो आपको direct नहीं बोलेगा कि radical की stability बताइएगा, क्या नहीं बोलेगा, direct नहीं बोलेगा radical की stability बताइए, most of the questions में आपको यह से दिखाई देगा, कि bond की stability, bond की energy पूछ रहा है, तो आपको बताए कि जिस bond को तोरने के लिए energy जादा चाहिए होगी, उसी के लिए तुम क्या बो सकते हो, भई मैं यसे लिखता हूँ, bond strength, bond strength जो होगा, bond strength जो होगा, वो directly proportional to होगा, bond energy के, bond energy के, और जितना ज्यादा bond energy होगा, stability of radical का formation उतना ही कम होगा, मतलब उतनी उसकी stability कम होगी, तो मैं यह बोल सकता हूँ, कि bond का energy होगा, bond energy, inversely proportional to, stability of, color दूसरा, stability of radical, stability of, free radical, बोलो यार जल्दी से पड़ा पड़ से, stability of free radical, यहां तक की बात समझ में आई नहीं है, पहले तो यह बताओ, इतना जो अभी तुमको बोला गया है, कि जो भी हमारे को questions आएगा, वो ऐसे आएगा कि साब, पहले तो हमको क्या check करना होगा, कि जो bond हम तोड़ रहे है, ज उसकी strength जितनी जादा, bond energy जादा, bond length, bond energy जादा, तो stability कम, यह बात समझ में आए कि नहीं है, सबको बोलो सबसे पहले, फटावर से, आपको let's suppose, आपको question दिया, आपको यह वाला question बोल दिया, simple सा, CS3, simple सा question है, क्या-क्या method लगाने है, क्या-क्या करने है, सारी चीज़े discuss करे हें ही, CS3, H, दूसरा आपको बोल दिया, CS3, CS3, H, ग्रे, लास्ट आपको बोल दिया, CS3, CS3, ठीक है, दूसरा आपको अलग-लग नेमिंग कर दिया, इनको, यह वाला A बोल दिया, इसको B बोल दिया, और इसको C बोल दिया, अब आपसे बोल रहा है, कि इनका bond energy बताना है इस bond का क्या बताना है bond energy बताना है bond energy question है bond energy बताना है option आपके सामने bond energy का bond energy के लिए आपसे बोलेगा one sorry a b और c a b और c दूसरा आपको बोलेगा कि c b और a इसे लिख लो तीसरा है b c और a और d क्या है अपने पास फॉर्फ ऑप्शन क्या है c a और d c a और आंसर कर दो यार फटा फट से bond energy का order पूछ रहा है bond energy का order किस में जादा होगा अभी मैंने तुमको बताया नहीं है अभी मैंने तुमको method नहीं बताया है कि क्यों कौन से चार तीन जो step बताऊंगा वही step लगाने जो step तुम्हारे को बताए जाएंगे उसी step को तुम्हें follow करना है यह तो बहुत simple question है तुमने पढ़ा होगा तुम आंसर कर दोगे मुझे पता है ठीक है यह तुमको जो बताया जाएगा अभी जो stability की बात चलेगे ना free radical की जब जब stability की बात आएगी आपसे कभी भी ऐसा नहीं बोलेगा radical की stability आओ आपको बोलेगा bond energy के बारे बात करेगा bond energy से हमें क्या करना होगा अगी questions कराऊंगा तो बहुत अच्छे से clear हो जाएगा कि कौन सा method कब लगाएगा कैसे पता करेंगे जल्दी जल्दी बताओ यार इसका answer करो पहले simple सा question है चले इसको answer करने से पहले पहले जान लो कि तुमको क्या क्या लगाना है किस method पर क्या लगाओगे कब कौन सा system लगाओगे मुझे एक बात बताओ अगर let's suppose पहले आपको लगाना होगा सबसे पहले hybridization क्या लगाना होग resonance यह सारी चीज़े मैं करवा चुका हूँ जी योशी के अंदर अगर किसी को नहीं पता चलता कि resonance क्या है hyperconjugation क्या है तो वो देख सकता मुनना app के उपर बिल्कुल free lectures है 13 lecture जी योशी के ले चुका हूँ hyperconjugations hyperconjugation देखो सबसे पहले आपको किसको preference देनी है hybridization को देन आपको किसको चेक करना है resonance को देन आपको किसको चेक करना है hyperconjugation को अभी जैसे आपके पास यह वाला complex है यह वाला complex है जो hybridization लगा होगे ना hybridization जैसे मैं अगले step पर लिख लेता हूँ अगर जैसे तुमने यह वाल दिया हो था जिसके उपर आपको 2 हाइट्रोजन एक लिए होता लास्ट वाले में आपको CS3 carbon hydrogen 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 यह आपको तीन दिये गए थे अब आपने क्या क्या radical बनाने के लिए क्या क्या bonn को break किया मुनना इसको और तुमने यह रेडिकल बना लिये, क्या बना लिये, रेडिकल बना लिये, रेडिकल बन गया, इधर अपने पास रेडिकल बन गया, यह वला, एक हाइट्रोजन इसके साथ रहेगा और रेडिकल बना दिया, सेम ऐसा तुमने क्या किया, यहां कर दिया, रेडिकल का फॉर्मेशन कर दिया, अब मुझे एक बात बताईएगा, radical का formation होने के बाद, जो भी hybridization check करोगे, वो किन की check करोगे? hybridization किन की check करोगे? जो हमें molecule दिया होगा, पहले उस पर क्या करोगे? hybridization check करोगे, पहले इस center की hybridization check करोगे, क्या है? आप बलोगे sir, sp3 है, यहाँ भी आप बलोगे sir, sp3 है, यहाँ भी आप बलोगे sir, sp3 है, मतलब hybridization fail हो गया, hybridization नहीं बताएगा, अच्छा hybridization कैसे बताएगा bond energy के बारे में मुन्ना? hybridization कैसे बताएगा? अब तुम्हें एक बात, यह सब कोई पता है, अगर मेरे पास let's suppose sp है, sp2 है, और sp3 है, यहाँ percentage of s character कितना है मुन्ना? percentage of s character, percentage of s character, आप बलोगे sir, यहाँ 50% है, यहाँ, sorry, sp2, यहाँ कितना है, आप बलोगे sir, 33% है, यहाँ बलोगे 25% है, ठीक है? और आपको पता है, कि जो bond energy है, वो directly proportional to क्या है? percentage of s character, यही तो बोलते हो ना, percentage of s character directly proportional to bond strength, bond की strength के equal है, तो जितना ज़्यादा percentage of s character होगा, वो bond उतना strong होगा, और bond जितना strong होगा, radical का बनना मुश्किल होगा, क्योंकि हमने देखा है, अभी, कि bond को तोड़कर यहाँ radical बना रहे थे, अगर bond weak हुआ, अभी आपसे बोला bond energy, अगर bond energy ज़्यादा हुआ, तो bond strength ज़ादा हुआ, और bond energy ज़्यादा हुआ, तो हमें क्या बोल सकता हूँ, stability क्या होजाएगा, अपोजित होजाएगा, अब आपको अगर bond energy का order पोछ लिया, तो stability का order क्या कर दोगे, अपोजिट कर दोगे, SP की हाइस्ट होगी बोर्ड एनरजी, बिलकुल SP की क्या होगी, हाइस्ट होगी बोर्ड एनरजी, ये बात तो समझ में आई, तो सबसे पहले मैंने जब इसकी stability चेक करने लगाना में, तो मैंने देखा कि पहला step हमारे पास आता है सर, है, hybridization चेक करेंगे, कि hybridization के दोरान जो हमें board तोड़ना है, जिस board को तौड़के radical बनाना है, वो कौन से, center से तोड़ रहे, SP से तोड़ रहे, SP 2 से तोड़ रहे या SP 3 से तोड़ रहे है, तो आपका काम आएगा Sir, जिसका board, SP hybridization होगी तो जादा होगा यहां तो सारे SP3 है तो हम नहीं बता सकते कि कौन जादा होगा कौन कम होगा फिर मैं चला कि resonance के पास चलता हूं दूसरा step पहला hybridization फेल हो गया दूसरा resonance के पास resonance का क्या कि मेरे बसकी बात नहीं है क्योंकि यहां कोई भी conjunction वाला system नहीं है तो फिर हमारे पास कौन आता था जैसे मेरे लाश्ट एंट तुमको बोला कि भाई साब इसके बारे में हमने जब आइपर को अब बात कर रहे थे जब जियोशी के अंदर तो मैंने कुछ आपको ऐसे अंदर अंदर गुम रहे है इसके में तो मैं एक्सप्लेइन कर देता हूं कि यह वाले लोन प्यर रेजोनेंस में है इसके कैस में मैं नहीं बता पता कि यहां होगा यह नहीं होगा तो फिर हाईपर कॉंजूकेशन पीछे से खड़ा हुआ था बें लास्ट बेंच पे सबसे जादा बोन एनरजी किसका होगा बोन एनरजी बोन एनरजी आप क्या बोलोगी किसका जादा होगा जल्दी से बोलो एरफटापट से बोन एनरजी का ओडर किसका जादा होगा बोलो रहे जल्दी से देखो अपोजिट कर दोगे सारा कुछ जितना बोन देखो अगर तुमको रेडिकल की स्टेबिलिटी पूछे तो अपोजिट कर देना अब बोन जिसका जल्दी तूटे का जो जादा स्टेबल होगा, यह सबसे कम स्टेबल है, यह क्या है, कम स्टेबल है, यह जादा स्टेबल होगा, यह क्या होगा, जादा स्टेबल होगा, रेडिकल, और जो रेडिकल जादा स्टेबल होगा, वही बनने वाला स्टेबल, रेडिकल जादा स्ट पीन जलो से अपोजित करदोगे कर दोगे कैसे फटापड से बोलो तीसरा वाला मैंने लिख दिया R C triple bond CH बोलो भई अब जल्दी से पड़ापड से क्या रहेगा जल्दी से बताओ A B C लिख दो bond energy के बारे में बात करेगा bond energy लिख के देगा तुमको bond energy किसकी जाधा होगी किसकी कम होगी जल्दी से बोलो bond energy किसके जाधा होगा किसका कम होगा SP2, SP, SP3 बिलकुल SP, SP2, SP3 bond energy बिलकुल बोलो भई इसका बोलो जल्दी जल्दी से देखो दोन्नों का inverse relation होगा bond energy जितना जाधा होगा stability का order उतना कम हो जाएगा stability of radical inversely proportional to होगा stability stability of radical चीज़े भई लगानी है सबसे पहले hybridization चेक करना है then resonance चेक करना है और देन क्या अगरना अपने पास hyperconjugation चेक करना है बताओ इसके लिए क्या रहेगा बोलो जार जल्दी से बोलो बड़ा बड़से क्या रहेगा energy का order option बनाओ गया option बनाओ क्या बोला energy के तुमको B A और C जल्दी से आंसर करतो फटा पर से bond energy का order क्या होगा किस से bond easily टूटेगा किस से late टूटेगा जल्दी से बोलो फटा पर से C A B C A B C A B एक दो तीन बोलो C A B कौन सा है C A B कौन सा है मैंने क्या C A B का option बनाया कहीं if you have option निदे बनाया किया रूको भाई ओप्षन निन बनाया क्या चलो करो करो तुम करो किमारी मर्जी एक बार करो तुम क्यां बोन डिसॉशेशन एनेर्जी की बात हो रहे है या मना बोन डिसॉशेशन एनेर्जी की प्रवाइब देखो सबसे पहले मुझे बॉंड तोड़ना है तो सबसे पहले सबसे बात बोलो यार समझ में आई की नहीं आई C वाले का bond energy सबसे ज़्यादा हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बोलो यह बात समझ में है सबको C वाले का bond energy सबसे ज़्यादा अब दो मेरे पास क्या है SP3 वाले हैं दो क्या है SP3 वाले दो है SP3 वाले क्या है दो है अगर मैं यहां बात करूँ यह वाली कि ये वाला भी SP3 है और ये वाला भी SP3 है, मुझे इस bond को भी तोड़ना है और इस bond को भी तोड़ना है, मैंने bond तोड़कर, अब मैंने क्या वोला था, तुमको दो तीन चीज़े चेक करनी थी, hybridization, resonance and hyperconjugation, hybridization तो भी बोड़ तोड़ने से पहले देखनी है, जहां से मैंने bond break करना है, resonance और hyperconjugation कब चेक करते हैं, जब radical हम बना लेते हैं, तब चेक करना है, bond तोड़कर, अब bond तोड़कर मैंने चेक किया, कि मेरा bond तूट गया, और ये वाला मामला बन गया, ये वाला, यहां, और एक मेरे पास ये वाला बन गया, ये वाला, अब जिसका दोन्नों में जो radical बना है, वो stable radical बन रहा है, मतलब energy क्या देना पड़ा होगा, कम देना पड़ा होगा, क्योंकि bond टूटने के बाद stability की तरफ जा रहा है, इधर मैं इसकी बात करूँगा, इस radical को तोड़ने के बाद, bond तोड़ने के बाद, जो बनेगा, वो stabilize नहीं है किसी से, वो stabilize नहीं और उसके बाद A को देना पड़ा, ये किसका order है, बोन एनरजी का order है, और radical की stability की बात करेगा, तो क्या बोलोगे, radical की stability की बात करेगा, तो आप बोलोगे, A का stability सबसे जादा, देन अपने पास B का, और देन अपने पास C का, ये किसका order होगा, ये जो order है, ये किसका है, radical की stability का order है, radical की stability का, दोनों में different समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पहले तो यहीं बताएंगे, like share कर देंगे, एक बार सारे, क्या सब को यह question समझ में आया की नहीं आया है, जल्दी से बोलो, फटा-फट से, जल्दी से बोलो यार, एक दम से fast, बताओ यार, यहां तक की बाते समझ में आ रही है तुमको, जो बाते चल रही है, वो बाते सब को, मतलब दिमाग में बेठ रहा है, क्या कर रहे है, कब कौन सा लगाना है, sequence में लगाना है, sequence में लगाना है, अगला question दिया जाए तुमको फिर से, एक question और दिया जाए तुमको यार इसको करो इसको बताना है क्या कौन क्या होगा ये आपने पास एक system है इसमें तुमको बताना है कि कौन से Establishмо dowund energy का इबताना है तुमको एक ये वहला bound है और इसके बगल में इदर एक डो और तीन ठीक है और इधर hydrogen है यह complete मेरे पास क्या है aromatic ring है और इसके बगल में इधर मैंने क्या किया है यह वाला मामना है इधर है ठीक है और इधर आपके पास यह लोसा अब मैंने यहाँ जो जो बनाए है उनों उनको बताना है यह वाला यह वाला मेरे पास HA हो गया ठीक है numbering कर लेते हैं HAB कर लेते हैं इनको A B और इधर भी एक कर लो इधर एक और लिख लो इधर एक है चोर बना लो ठीक है A B और इसको कर लो अपने पास C A B C B और E option बनाओ क्या bond energy का bond energy के options देखो क्या होगा किसका ज़्यादा होगा किसका कम होगा B E A E B और C D A B E C आगे सारे दूसरा है C B E A और D ठीक है तीसरा है आपके पास D E A B और C फूर्थ है आपके पास जो बनाए है वो B A B C A A B C D E बनाएगा अब आंसर दीजिएगा इसका फटा फट से कि किसका bond energy ज़्यादा होगा किसका bond energy कम होगा जल्दिस आंसर करतो बस फटा फट से D लिख लो इसको D इसको option D कर लो और यहां confused हो रहे हैं तो 1,2,3,4 कर लो 1,2,3,4 कर लो करो बई आंसर अब तुमसे कैसा ही question पूछले bond energy का पूछले या radical की stability का पूछले ठीक है like share भी कर दो बई सारे अब किसी का गलत नहीं करना वैस इस question को कोई गड़त नहीं करना ठीक है मैं उस level से पढ़ा रहा हूँ बिल्कुल ऐसा मान के चल रहा हूँ कि तुमने पहले पढ़ा ही नहीं रखा मैं यह मान के चल रहा हूँ कि बहुत सा देखो कई बार क्या होता है कि अब तुमको पता है कि कोई student ऐसा होगा कि sir जिसने भई मैंने तो पढ़ रखा है यहां तो बस यह हो रहा है sir यह basic से चल रहा है तो भई कोई ऐसा student भी होगा देखो जो अभी MSC किया होगा या मालनों 20 दिन के बाद कोई वीडियो देखता है जो first time देखेगा तो वो zero level से उसको पता ही नहीं होगा फिर ही radical क्या होता तो उसके लिए बिल्कुल zero level से चल रहा है यह जिसने पढ़ रखा है उसके लिए भी जिसने नहीं पढ़ रखा उसके लिए भी अपड़ रखा है वो इन questions को try कर सकता है साथ के साथ यह उन्हें के लिए वरना direct theory करवाई जा सकती थी जो पढ़े हुए है पहले उनका भी थोड़ा से क्या होना चाहिए सही होना चाहिए बोलो भई क्या होगा अंसर आ रहा है दो अंसर आया मेरे पास दो क्या है दो अंसर आया है अंसर आया है दो काजल का बाकी लोग बोलो यार सारे अंसर करो प्लीज एक बार सभी क्या करेंगे प्लीज अंसर करेंगे क्या है करो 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 सभी अंसर करो यार बे अंसर नहीं आए तुमारा केसी का भी एक आ रहा है एक आ रहा है एक भी आ रहा है दो भी आ रहे है बाकी बोलो सारे ट्राइ करो सारे सभी एक भार फटा पड़ सि राज क्या है लगाओ बॉर्ण एनर्जी को देखो बात खतम बस बाकी लोग नहीं अंसर करेंगे कि सब तीन लोग यह अंसर करने वाले हैं क्या बाकी कोई नहीं बोलेगा करने लग जाओ एक्स्प्लेइन फिर काओगे सार अमकर ही रहे थे अभी तो आपने अंसर पहले बता दिया चलो देखो भई सबसे पहले सबसे पहला अपना काम होता है हाइबडाइजेशन चेक करना क्या करना हाइबडाइजेशन चेक करना हाइबडाइजेशन अगर एस्पी हुआ तो सबसे ज्यादा बोंड एनर्जी हो जाएगा एस्पी टू हुआ तो देन देन एस्पी थ्री चे मतलब क्या हुआ मिरे पास सबसे ज़्यादा कोंध आ गया बॉन एनरजी के मामले में सबसे ज़्यादा पहले कोंध आ जाएका शर जो C वाला है ना सबसे उपर आएगा किव्यों कि यहां से बॉंड तोड़ना है मिरेको जो भी मिरेको बॉंड ब्रेक करना है सी वाले का यहां भी है और सी वाला यहां भी है तो जिसने भी आंसर दो दिया वह सबसे पहले बाहर हो गया है competition से ठीक है अब तुमको क्या चेक करना है देखो भी hybridization ने जितना explain किया उसके बाद तुमने एक बात पता कर ली कि सर there s p2 का क्या होता है S p3 से जादा मतलब b वाला गया sir ky Quit अगया c के बाद क्या जा भी वाला गया क्योंकि यहां क्या है s p2 center होना है तो मैंने बोला था आपको sequence में follow करना है bir जब हीपंधयмет नहीं बतायएगा तो resonance के पास जाएगए और जब resonance यात कडे करदेगा तो hyperconjugation के पास चलेंगे hyperconjugation के पास चलेंगे अब देखो अब मेरे पास दो decide होगे B और C वाला, अब मेरे पास कौन-कौन बचा है मुन्ना, कौन-कौन बचा है आप बोलोगे sir, यह ओचुका है यह भी ओचुका है, आप कहोगे sir, यहाँ मेरे पास E भी बचा हुआ है A भी बचा हुआ है और D भी बचा हुआ है अब इन तिनों के अंदर तुम कहोगे सर अब मुझे क्या करना पड़ेगा अब मुझे वहाँ चलना होगा अब मुझे दिये हुए मोलिक्यूल पर बात नहीं करनी यह कहा लगाते थे जो गिवन मॉलिक्यूल है उसके उपर और यह कहा लगाते थे रेडिकल बनाने के बाद यह कहा लगाते थे रेडिकल बनाने के बाद रेडिकल पर लगाते थे यह वाले यह बात सबको समझ भी आ रही है मतलब आब मैं तीनों का चेक करने जाओंगा न radical बना लेता हूँ sir, क्या कर लेता हूँ radical का formation कर लेता हूँ यह लो sir यहाँ भी radical यह पूरा ही तूट जाएगा यार ऐसे तो यह तो यह पूरा ही तूट जाएगा मुझको ऐसे करना पड़ेगा इसको ऐसे इस mound को डाने के बाद यहाँ मैंने radical बना दिया और जब मैंने इसको radical बनाने की सोची, इसको तो यहां मैंने radical बना दिया, आरिये बार समझ में, अब तुमको resonance तो बता नहीं पाएगा, रेजूनेंस क्या बता पाएगा, रेजूनेंस इतना बता पाएगा, यहाँ जो radical बना है न यह resonance stabilized है D वाला जो है वो जल्दी बना होगा SP3 तो है SP3 यह भी है SP3 यह भी है और SP3 यह भी radical है यह जो radical जिस carbon से बने थे वो SP3 था वहाँ से तो बात समझ में नहीं आई उसके बात मैंने यह A, B, C B, E बोला है इनमें तुमने यह बोला कि सर जो B वाला radical है वो stabilized radical है और stabilized होगा तो वो easily बना होगा easily बना होगा तो उस bond को तोरने में कम energy देना पड़ा होगा मेरे पास दो चीजे थी मेरे को तोरने के बाद P बनाया क्यों बनाया और R बनाया bond इसको तोरने के बाद P वाला stable बनाया P वाला क्या बनाया let's suppose stable बनाया तो यह bond easily टूटा होगा ना क्योंकि जब reaction stability की तरब जा रहा है तो bond easily break होगा उसको तोरने के लिए energy कम देना पड़ा होगा मतलब फाइदे की चीज रही होगी हमारे तो मैं क्या बोलूँगा D वाले के लिए तो साप साप पता चल रहा है कि इसको तो energy सबसे कम देनी पड़ी होगी energy सबसे कम देनी पड़ी होगी D वाले के लिए energy सबसे कम देनी पड़ी होगी बात आती है सर A और E को कैसे decide करेंगे A radical बना तो उसको आपने resonance तो दोनों को explain नहीं कर पा रहा क्योंकि दोनों ही resonance stabilized नहीं है तो आप बोलोगे इसके बगल में क्या है 2 alpha hydrogons है इसके बगल में 3 alpha hydrogons तो यहाँ है सर और 2 alpha hydrogons यह है सर बोलो यारँ यहां तक के बात समझहागी नहीं 5 hydrogens है तो इसके बगल में 5 hydrogens है तो यह ज़्यादा stable बना होगा as comparison to A वाले के E वाला ज़्यादा stable बना होगा तो उसको तोड़ने बनाने के लिए energy कम देना पड़ा होगा यह बात तुमको समझना होगा वाई यहाँ A, B, C के बाद क्या बोलोगे यहाँ E आजाएगा और यहाँ अपना क्या आजाएगा A आजाएगा यहाँ अपना क्या आजाएगा A आजाएगा बोलो एर कितने लोगों को यह बात समझ में आई option देख लो अब तीन option किसी ने भी नहीं दिया तुमने तीन option किसी ने भी नहीं दिया वहीं, बोलो जल्दी से फटा वर से जल्दी से बोलो फटा वर से fast क्या ये बात के लिए हुई या नहीं हुई जल्दी से बोलो सभी एक बार फटा वर से क्या ये बात तुमको कलियर हुआ सब को हाँ जी, राज, काजल और गानी जिन्नों ने answer दिया था समझ में आया कि यह option क्यों नहीं होगा यह क्यों होगा तीन वाला क्यों होगा चले next question की तरफ बड़े किसी को कोई doubt पूछ लो दुबारा अभी इसी question में doubt नहीं रहना चीए किसी को भी doubt किसी का pending नहीं रहना चीए इस question से related जितने भी लोग देख रहे है कुछ तो ऐसे है जिनको बोलना नहीं है चीए doubt रहाजए एक question में गलत एक्स्प्लेंड कर दूँगा फिर तो बोलोगी कम से कम तब तो बोलोगी अभी तो नहीं बोल रहे है तब तो बोलोगी जब नहीं समझाएगा ना तब बोल जाओगी ठीक है इसी question में बोल जाओगी तो लो जी अभी आपने चला CS3, C double bond, CH2 और CH2 के बाद फिर एक CH2 और यहाँ H ठीक है यह अपने पास A molecule है B molecule मेरे पास CS3, C triple bond, C और H यह मेरे पास हर कलर से हर किसी को लिखेंगी वोई तो तुमको फसाएगा एक यह वाला है और एक अपने पास यह वाला है अब आएगी बात जबरदस्त तुमको थोड़ा सा परेशान, कुस तो परेशान होगे तुम कुस तो तुम परेशान होगे ना इसको एक बोला, इसको दो बोला, इसको तीन बोला, इसको चार बोला और इन बोल्डों को, यह चार मोलिक्यूल है, यहां लिख देता हूँ, चलो A, B, C कर देता हूँ, इसको A बोल्ड, B बोल्ड, C बोल्ड और यह D बोल्ड इनके एनर्जी के बारे में बात करनी है, बोल्ड एनर्जी के बारे में कौन सा बोल्ड एनर्जी किसका ज़्यादा होगा, किसका कम होगा, आपको यही बताना है, बोल्ड एनर्जी किसका कम होगा, किसका ज़्यादा होगा बोलो यार जल्दी से पड़ा पड़ से, option A, option A बनाएंगे, तो हम बोलेंगे sir, यह वाला लो, चलो, लिखो, पहला option A बना लो, B, D, और C, और A, पहला option, दूश्रा option, B, D, C, और A, C option, C option बना लो, B, B के बाद C, C के बाद D, तो B के बाद A, यह वाला option बना लो, तो D बना लो, नन ओफ दीज, नन ओफ दीज, आंसर करो यार फटा फट से, इस question का कौन आंसर करेगा, bond dissociation energy, bond dissociation energy किसका ज़्यादा होगा, किसका कम होगा, B, C, B, C, D, और A, राजकार है B, C, D, A, और A, देखते हैं मुनना, करो आंसर करो अभी तो लिए, अभी तो time है तुम्रे पास, अभी तो time है तुम्रे पास, जितना असान समझते हो ना radical को, उतना असान होता नहीं है system, sorry, बोल दिया जाए, आंसर दिया जाए, सब के द्वारा आंसर आना चीए, सब का, जल्दी जल्दी से जितना मुनना लोग देख रहा है, सब का आंसर आना चीए, कोई भी भीड में पीछे ने चुपेगा, आंसर देगा सभी मुनना, b c b a, b c d a, तीन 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 आ रहा है, जी तीन आ रहा है, चलो रे चलो बताओ रे, बताओ सब मुनना बताओ रे, कोई बदल भी सकता है क्या, कोई answer बदलना भी चाहिए किसी को कि नहीं बदलोगे सिरफ दो लोग answer किया अभी तक सिरफ दो मुन्ना लोग answer किया सिरफ दो मुन्ना लोग answer किया तीन आरा देखो भई कैसे करना है सबसे पहले वही अपना प्राना फंडा सबसे पहले hybridization के पास चलेंगे किसके पास hybridization के पास येलो साब hybridization इस bond का check किया SP3 इस bond का check किया SP hybridization ये एक चीज बता दी कि B वले का सबसे ज़्यादा होगा सर hybridization के बाद 2SP2 वाले बन गे मेरे पास क्या बचेँए 2SP2 वाले बचे बचे होए है 2SP2 के बचे होए है यह तो सबसे देखो, SP3 वाला है, उसका तो सबसे कम आ जाएगा, सबको पता है, कि हमारे पास यहां क्या आ जाएगा, A वाला तो सबसे कम बोन एनर्जी चाहिए होगा, hybridization के base पर decide हो गया, बचा है दो molecule, B और D वाला, C और D वाला, C और D वाले में तुम एक बात देखो, resonance की वज़े से जो stability आती है, उससे हमको extra stability दिखाई देती है, experimental जो resonance की वज़े से जितना stability आना चाहिए था, resonance की वज़े से जितना stability आना चाहिए था, उससे ज़्यादा stability शो करता है यह compound, क्यों करता है, क्यों करता है, क्योंकि aromaticity की वज़े से, किसकी वज़े से, आप कहोग के बन जाते हैं, lower energy के, क्या बन जाते हैं, lower energy के, और lower energy को जिसका energy कम होगा, उसकी stability जादा होगी, क्या होगी, stability जादा होगी, बोलो यारी, एक बात समझ में आ रही है, अगर मैं resonance की बात करूँ, तो देखो resonance stabilize तो दोनों ही नहीं होगे, क्योंकि यहाँ भी जो radical बनेगा, और उसके perpendicular है, यह P orbital, यह P orbital क्या है, उसके perpendicular है, जिस plane में pi orbitals है, उनके क्या है, perpendicular है, यहाँ तक की बात समझ आ रही है, मतलब क्या है, कि यहाँ भी resonance stabilization नहीं है, यहाँ भी नहीं है, बट यह जो molecule है, overall molecule की stability देखते हैं, तो तुम यह कहोगे, कि यहाँ तो aromaticity की वज़े सी stable है, complex यह compound stable है, और किसी compound stable में से bond को तोड़ना असान होगा, कि किसी less stable में से तोड़ना असान होगा, तो आप simple सकाओगी, sir, more stable वाले में से तोड़ना, थोड़ा मुस्किल होगा, तो मतलब क्या है, कि C वाला जो तुमारा था, यह D वाला था, साइद, इसको D बोला था, इसको C बोला था कि D बोला था, किसको क्या बोला था, जल्दी से बोलो, समझ नहीं आया, क्या बोल दिया, option क्या बनाया था, मैंने, सही यही बनाया था, option तो बताओ क्या बनाया था, मैंने, option बताओ क्या बनाया था, जल्दी से बोले एक बार, फटा पड़ से, option क्या बनाया था, option क्या बनाया था option यही बना रखा था ना B के बाद C था एक में चेंज किया था मैंने बाक्की तो सेम था B और D का चेंज किया था A को सेम रखा था मैंने A को यहां भी सेम रखा था एक को c पेले एक को d बेले तो अब तुम्हारा answer समझ में आ रहा है तुमको क्या बनेगा answer समझ में आ रहा है कि c वाले तो b वाले तो सबसे जादा था और a वाले सबसे कम था अब दोन्लों compound में देखो इस और इस bond को तोड़ना energy किसको ज़्यादा देना पड़ेगा तुम कहोगे सर ये D इसको D बनाया था न साइट इसको D बनाया था इसको C बनाया था ऐसा ही किया था पड़ा और फिर तुम क्या लिखोगे इसके बाद कौन है था आपके पास R CH2 वाला यह वाला बोड़ को तोड़ने के लिए टेन mortgage देना पड़ा और उसके बाद तुम को वेरे गुड़ अफ्टरनून वेरे गुड़ आफ्टरनून जल्दी बोलो क्या यह कोशंग के लिए हुआ सबको यहां तक कि बात सबको संझ में आई कि नहीं है जल्दी से बोलतो फटा पढ़ से फास्ट अ कि बոलो रे मुन्ना क्या यहां तक की बात समझे आई अब रेडिकल की स्टेबलीटी पूछेगा तो पूछेगे तो चुप से इसे अलग से उसको रिवर्स कर देना भी को पहले फिर डी को फिर सी को फिर भी को कलियर हुआ के नहीं हुआ यहां तक बोलो यार जल्दी से पड़ा पड़ा अब बात करेंगे सर रियक्टिविटी की कहा की बात करेंगे रियक्टिविटी की बात करेंगे किसकी बात करेंगे रियक्टिविटी की रियक्टिविटी ओफ रेडिकल्स रेक्टिविटी ओफ रेडिकल्स, रेडिकल्स की रेक्टिविटी के बारें बात करेंगे, जल्दी से एक बार सभी बलेंगे, यहां तक किसी को कोई डाउट है तो पूछ लो भई एक बार, यहां तक किसी को कोई डाउट है तो पूछ लो एक बार जल्दी से बढ़ा फट से या सुर्णों बोल सकते हो कोई अगर किसी को कोई डाउट है तो यहां तक की चीज़े किसी को नहीं समझाई तो पूछ लीजिएगा फिर नहीं टोपिक है अगला reactivity of radicals यहां तक किसी को समझे तीन चीज़े बताई है उन्हीं तीनी चीज़ों को अपलाई करना और आंसर करना है बस reactivity of radicals बोलिए मुन्ह कोई नहीं बोल रहा है बई चले जी अगर दिक्कत है तो दिक्कत को रखिएगा दिक्कत बना के ठीक है संबाल के रखिएगा उसको पूछने का नहीं ठीक है अब यह बात सुनो अभी reactivity की बात करते हैं तो हम क्या बोलते हैं कि सर कभी भी कोई reactivity कोई radical तो बनेगा क्योंकि हमने देखा है कि किसी molecule में दो-दो radical हम generate कर रहे थे क्या कर रहे थे मैंने R और R का bond break करवाया और मैंने radical बना दिया अब तुम्हारे पास कैसा कैसा प्रोड़क्त यह प्रोड़क्त आते हैं इस टोपिक से क्या पूछे जाते हैं आपसे possible products पूछे जाते हैं possible products कैसे देखो अगर तुम्हारे पास let's suppose कोई radical है रेडिकल यह और एक रेडिकल यह वाला दोन्हों radical आपस में मिलकर एक प्रोड़क्त मना ले दोन्हों का pairing हो जाए मतलब एक electron इसका और एक electron इसका जब कोई bond बनता हो तो उसके अंदर एक pair of electron होता है तो हम क्या बोल रहे है paired molecule क्या बोलते है paired molecule paired molecule बनेगा जब radical और radical मिलेंगे जिसको coupling reaction बोल सकते हो आप है जैसे यह वाला तुम्हारे पास CS3 radical और यह CS3 radical दोन्हों ने मिलके क्या बना दिया यह वाला प्रोड़क्त जनरेट कर दिया CS3 CS3 अब मुझको एक बात बताओ दुन्हों में जो radical बना है वो कैसे बना है इसके पास भी एक unpaired electron था एक इसके पास था दुन्हों के पास साथ साथ electron थे दुन्हों को जरूरत थी दुन्हों नहीं यह का की हाथ मिलाया और प्रोड़क्ट का formation कर दिया और जिसके अंदर एक pair of electron pair of electron बना इसलिए हमने क्या वहला paid electron कई बार क्या होगा देखो कई बार क्या होगा तुम्हारे पास ऐसा होगा एक radical होगा एक radical होगा और उसके साथ क्या होगा paid molecule होगा इसका ऐग्जामपल को होगा ऐगा देगा प्रोडकर यहां तक बोलोगे, यहां तक समझ में आया, इन दोनों का एक्जम्पल बताइए का मेरे को फटा फट से क्या एक्जम्पल होगा, इन दोनों का एक्जम्पल क्या होगा, जल्दी से बोलो फटा फट से, क्या बोलना चाहोगे, क्या होगा एक्जम्पल, बोलिए का मुनना लो ले लिया ये वाला ये वाला रेडिकल अपने पास है ये वाला रेडिकल अपने पास है इस रेडिकल के साथ मैंने सेम एसा एक रेडिकल और ले लिया एक है सेम रेडिकल एक और ले लिया क्या यह जो मैने paired molecule लिखा है एक बात जरूरी समजो अगर कोई दो मुन्ना मिलने आ रहा है ठीक है कोई दो मुन्ना पसमें मिलने आ रहा है और उनके अगल-गल वाले नहीं चाहते कि वो मिले, अगल वाले नहीं चाहते, अगल बगल वाले नहीं चाहते कि वो मिले, मतलब ये वाला जब इसके साथ क्या करेगा, मिलने आएगा, तो यहां जो मिलेगा, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, और ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये आपस में क्या लगा तो दुनों को पास आना होगा और पास आने से पहले यह एक दूसरे चुम्हाले से तक्रा जाएंगे बार वाला मितायस वाले से यह वाला इस वाले से मतलब एक systemic hindrance की वज़े से यह एक दूसरे को अपरोज चीज नहीं कर पाएंगी radical radical गलो यह बात समझ में आएकी नहीं हईज तो इस case में क्या होगा इस case में यह के साथ डारेक्ट नहीं मिल पा रहा है क्योंकि श्टिरिड हिंडरंस क्या है? ज्यादा है तो क्या होगा देखो यहां अगर तुम देखो तो यहाँ दो हाइट्रोजन मैं दिखा देता हूँ एक हाइट्रोजन मैंने ऐसे दिखा दिया बोलो यार जल्दी से यह बात समझ में आई कि नहीं यह बात समझ में आई कि नहीं अब तुम क्या कहोगे अब तुम क्या कहोगे और ये वाला रेडिकल रेडिकल में possible products पूछेगा आप से question में कि कौन कौन सा possible product बन सकता है अब देखो ये रेडिकल अब इसके साथ क्या कर सकता है मिल सकता है इसको doublet complete करना है इसको octet complete करना है और यहाँ ये मुन्ना क्या करेंगे ऐसे अब देखो ये जो paid molecule क्यों बोला क्योंकि यहाँ जिस रेडिकल की coupling हो रहे है दूसरे के साथ वो एक paid electron थे यहाँ carbon और hydrogen के ये बात सबको समझ में आनी चाहिए जैसे तुमने यहाँ paid molecule बनाया था यहाँ हमने paid molecule का एक portion radical था radical का ही use किया यहाँ तक की बात समझाए very good afternoon बोलो यहाँ तक की बात समझाए तो मेरे पास क्या product बनेगा CS3, CS3 यह CS3 और यहाँ मेरे पास यह और दूसरा क्या बनाओगे CS3 carbon CS3 और उसके साथ क्या बनेगा CH2 यह दो product तुम्हारे पास बनेगे बोलो यहाँ तक की बात समझ में आई के नहीं आई जल्दी से फटा पटस एक बार बताओ जल्दी से एक बार बोलो कि दुनों समझ में आया की नहीं आया यह वाला मामला तुमको समझ में आया की नहीं आया जलदीस बोलो फड़ा पड़्सी एक बाए करेंगे कि यह वाला आया या नहीं आया समझ में क्या है यह समंझ मिंए आया या नहीं आया मतलब क्या हुआ अगर मेरे पास टीरी खिंडरस मतलब त्री डीग्री वाला 3-degree वाले के साथ जाना चाहेगा तो नहीं जा पाएगा डारेटट coupling नहीं करेगा यहां तक के बात समझ में आई या नहीं बोलो जल्दी से fast fast बोलो अचा next अगर ऐसा नहीं हो सकता तो अगर यहां सकता तो ऐसा हो सकता यह तो स्टेबल है ना क्योंकि फिनाईल रिंग है इसके बगल में तो तो क्या इनका मामला कैसा बनेगा अगर यह बनेगा या नहीं बनेगा तो प्रोडक्ट चा बनेगा तुमको बताना है तुमको बताना ही पड़ेगा तुमको बताना ही पड़ेगा तुमको बताना ही बनेगा और कितने बनेगे कितने बनेगे कौन सा बनेगा जल्दी से बताईएगा फटा पट से फास्ट फास्ट आंसर कर दो बस एक दम से जल्दी जल्दी से तुम्हारे आंसर आने चाहिए कि क्या बनेगा कब बनेगा क्यों बनेगा कैसे बनेगा और क्यों बनना चाहिए इ जल्दी जल्दी से आंसर किया जाए मुना किया जाए मुना जल्दी जल्दी से जल्दी जल्दी से आंसर नहीं आ रहा है कि सर बनेगा यस और नो यस सर बनेगा यस बोल रहे हो क्या यस सर बनेगा ये बोल रहे हो क्या काजल और प्रीति ये बोल रहे हो क्या यस बनेगा ये बोल रहे हो क्या यस और नो बनेगा या नहीं बनेगा यस और नो बोलो यार इतना पढ़ाने में दम ने लगता इतना तुम्हारे को यस बोलो यार बोलो यार बोल दो प्लीज रिप्लाइ कर दो इसमें ज्यादा एनर्जी जाता तुम्हारे साथ अब बोला तो है तुमने यस अब बताने क्या बोला है इसी का बोला होगा यस या पीछे वाले का बोला है बोला नहीं बता चलो देखो मेरी बात जब यहां CS3 थे तब ही मामला नहीं बन पा रहा था और यह तो बहुत बड़े बारी बलका है नहीं बनेगा नहीं बनेगा बि यह जो थे, यह पापा लोग थे, तो यह दादा लोग है, और दादा लोग की पावर ज़्यादा है पापा लोग से, तो यह तो बिल्कुल नहीं मिलने देंगे, बहुत भारी बलकी है, यह तो बहुत भारी बलकी है, तो सर यह वाला अगर नहीं बनेगा, तो क्या बनेगा, क यहां डबल बॉंड है एक यहां डबल बॉंड है यहां डबल बॉंड है अब तुमने क्या किया तुमने इसको रेडिकल की तरह तोड़ा यहां और यहां यहां यह बात समझे आ रही है सबको तुमने क्या बना है एक कार्बन एक कार्बन के उपर पी-एच एक कार्बन के और यह आगे फर्दर एक रिंग है फिनायल की रिंग और इस रिंग के ओपर जब यहां रेडिकल बना है और इसके बगल में दो क्या है डबल बॉंड है एक डबल बॉंड यहां एक डबल बॉंड यहां है इस डबल बॉंड को मैं ब्रेक करवा देता हूं फिर से यहां और य अब तुम देखोगे कि इस double bond को जब मैंने break किया इस वाले को इस double bond को अटाने के बाद एक radical यहां बना और एक radical यह दोनों तो मिलकर क्या बना लेंगे कुछ ऐसा करेंगे कमाल यह तो कुछ करेंगे ऐसा कमाल ऐसा ऐसा और इधर मेरे पास pH होगा और इधर एक radical अब मुझे अब जो radical है वो इन radical से इन बड़े-बड़े ग्रूप से थोड़ी दूरी पे चला गया है इन जो छोटे-छोटे जो बाहरी बल्की ग्रूप है CC bond कार्बन के बीच में double bond कार्बन के CC के बीच से कार्बन कार्बन के बीच में double bond अब मुझे एक बात बताईएगा अब यह जो radical तुम्हारे सामने दिखाई दे रहा है इनके उपर यह वाले ग्रूप है इस के साथ क्या कर सकता है कपलिंग कर सकता है जल्दी से बोलो फटापर से क्या बनेगा प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट तुम्हारे पास यह बन जाएगा यहां मेरे पास एक रिंग होगा सर यह वाला डबल बॉन डबल बॉन इसके साथ कार्बन कार्बन के उपर पीएच रिंग होगा इधर भी पीएच रिंग होगा और इधर भी तुम्हारे पास क्या है पीएच सुरी सिंगल बॉन इस कार्बन पर एक पीएच इधर पीएच और इधर भी पीएच यह बन सकता है इसके अल वाले के साथ तीन वाला मिल सकता है, एक वाले के साथ तीन वाला मिल सकता है, ऐसा हो सकता है कि नहीं हो सकता है, दो वाला, दो वाले के साथ मिल सकता है, यह बात सब को समझ में आई की नहीं है, जल्दी से बोलो, यह बात सब को समझ में आई की नहीं है, अब तुमको ना, ऐस तो पिच में यह नहीं हो जाएगा जोई पादने बनेगा नहीं बनेगा जवाब देदें नहीं बनेगा, बनेगा तो क्या बनेगा, और कैसे बनेगा, देखो सुनो मिरे बाद, मैंने तुमको वाला तीन वाला तीन वाले के साथ नहीं बन रहा, तीन वाला दो वाले के साथ तो बन रहा है, ये वाला तीन वाला ये दो वाला बना रहा है, तो ऐसा तो नहीं है ना कि ये एक ही molecule रहा होगा, ऐसा तो नहीं होगा, कि ये एक ही molecule रहेगा, किसके अंदर है, इसको मैं हटा दे रहा हूँ एक बार के लिए, इसको मैंने हटा दिया, इसको क्या कर दिया, हटा दिया, अब जब ये radical बना मुनना, तो ऐसा तो है नहीं, कि पूरे molecule के अंदर एक ही solution बन लिया ऐसा तो नहीं था यह भी तो रहा होगा solution के अंदर बोलो यार और यह रहेगा तो यह दो वाला और दो वाला दो बड़ा जल्दी मिल जाएगा बाग बाग कर मिल जाएगा एक्तम से दूसरा प्रोड़क्ट तुम्हारे पास यह भी मिल सकता है अगला पॉसिबल यह मेरपा C बन गया, तीन प्रोडिक्ट मैंने लेक दिया A, B, C, जिसमें C वाला तो बनेगा नहीं, A और B बनेगा, A और B बनेगा, और A और B में मेजर कौन बनेगा, यह तुम बता दो, A और B के अंदर मेजर कौन बनेगा, A मेजर बनेगा, की B मेजर बनेगा, A मेजर बने हां जी बोलिएगा रिप्लाइग करिएगा बोलिएगा तभी तो कुछ पता चलेगा कि क्या चल रहा है मामला क्या चल रहा है मामला जल्दी से बोलें फटा-फट से मेजर क्या बनेगा माइनर क्या बनेगा जल्दी रिप्लाइ करेंगे सभी मनना लो फास्ट यस ए बी बोलो यार ए बी मेजर तो बतादो मेजर माइनर तो बतादो ए बी ए और बी मेजर माइनर बताओ फिर फटाफट कलास एंड करते हैं ए गंटे सूपर हो गया क्लास मेजर और माइनर क्या बनेगा Major and minor क्या बनेगा कि अब राज काजल प्रिति बोलो पटतापते कि यह सर्ण बॉल दो यार इसमें क्या बड़ी बात है कि यह बनेगा सर्य नहीं बनेगा वस बात हक्तीम कि सर्य यह बन जाएगा और यह नहीं बनेगा इतना सा बात है कि सर यह बनेगा यह नहीं बनेगा यह बनेगा वो नहीं बनेगा चलो जल्दी बोलो भड़ा पड़जी फास्ट फास्ट बोलो तह को सुनो मेरे बात, जब भी यहां देखेंगे ना stability तो यहां benzened drink देख लो benzenoid drink बोल दिते हैं, चिसमें ज्यादा benzened drink होगी, stability ज्यादा होगी बस बात कतम इसमें चेक कर लो, 12345 इसमें चेक कर लो 1234 चार, यहां चार है और वहां पांच है, और इसमें यह तो count होगा नहीं, ना यह count होगे, क्योंकि यह तो 4-4 electron लेके बेठे हैं, यह तो aromatic ring नहीं है, आ रही है बात समझ में, आ रहा है बात समझ में, तो कौन हो जाएगा, A वाला major हो जाएगा, B वाला minor हो जाएगा, this is major, this is major, और this is minor, बोलो यार, फटा फट से बोलो, यहां तक की बात समझ में आई या नहीं है, जल्दी से बोलो फटा फट से, जल्दी से बोलो फटा फट से, यहां तक का बात समझ में आया की नहीं है, जल्दी से बोलो फटा फट से, first, first, first answer करें जल्दी से, ठीक है, क्लियर वहा यह वाली बात सबको कहानिया क्लियर हुई कि यहां तक की सबको किसी को कोई डाउट है तो बोलो जल्दी से क्लास को एंड करेंगे इसके अलावा तुम्हारे लिए यह सेशन्स आप जोइन कर सकते हो दोस्तों इन सेशन्स को देख सकते हो यहाँ चल रहा है अपन इसमें अभी थोड़ा सा portion बचा है, inductive चल रहा है, inductive के बाद simple, aromaticity और acid-based chemistry, acid-based chemistry and aromaticity, bass, और तुम्हारा ये सारा खतम, GOC, एक दब, तेरा lecture इसके हो चुके है, आपको जो hyperconjugation हो रहा है, जो जितना use यहां हो रहा तो वो सारे तुम वहाँ जाकर, बिल्कुल क्या देख सकते हो, free के अंदर ये चलते है, special class के उपर free में, अगर आप first time विजिट करते हो, और आपको class लोक मिलता है, तो आपको सिरफ BCAM10 code यूज करना है, दोस्तों, BCAM10, और 10% आप क्या पाऊगे, discount पाऊगे, BCAM10 code यूज करना है, ठीक है, ओके जी, धन्यवाद आप सभी का, thank you so much, मि तीन बजे मिलेंगे मुन्ना लोग, physical chemistry और उसमें start करेंगे, रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी, क्या start करेंगे, रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी, रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी, तीन बजे, ठीक है, यूटूब पे होगा ये सेशन, छै बजे हम मिलेंगे, एप के उपर, 6 पियर, एप के उपर, thank you so much, धन्यवाद आप सभी का, आपका दिन सुबो,